हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल IPL Champions पर, आपका एक्सक्लूसिव प्लेटफॉर्म जहां हम आपके लिए लेकर आते हैं क्रिकेट की दुनिया की सबसे ताज़ा खबरें और रोमांचक खबरें और सबसे ज़्यादा गहराई से जुड़ी जानकारियाँ, चाहे वो मैच के हाईलाइट्स हो, किसी प्लेयर्स की बायोग्राफी हो, मैच का विश्लेषण हो या पोस्ट मैच की चर्चा। IPL Champions पर आपको सब कुछ मिलेगा। IPL के हर छक्के, चौके और हर विकेट को हम यहाँ पर सेलिब्रेट करते हैं। तो दोस्तों, अगर आप रहना चाहते हैं अपडेट, देखना बेहतरीन क्रिकेट मैचेस का एनालिसिस और समझना खेल की बारीकियों को, तो IPL Champions आपके लिए है। तो फ्रेंड्स, देर किस बात का है, शुरू करते हैं आज की इस एक्साइटिंग वीडियो को। दोस्तों, स्टार बैट्समैन विराट कोहली लंबे समय के बाद मैदान पर वापसी के लिए बिल्कुल तैयार है। कोहली IPL में एक बार फिर रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के लिए खेलने उतरेंगे। कोहली ने लंबे समय तक आरसीबी की कप्तानी की है, लेकिन अब टीम में उनका रोल सिर्फ बैट्समैन का है। कोहली ने आरसीबी की कप्तानी 2021 में छोड़ दी थी और उनकी जगह Faf du Plessis टीम की कैप्टनसी संभाल रहे हैं। आरसीबी की टीम ने अब तक कभी भी IPL की ट्रॉफी अपने नाम नहीं की है और कोहली की कोशिश रहेगी कि टीम इस बार ट्रॉफी के सूखे को खत्म करे। वैसे रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की वूमेन्स टीम ने वैसे रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की वूमेन्स टीम ने वुमेन प्रीमियर लीग यानी WPL 2024 की ट्रॉफी जीतकर फ्रेंचाइजी के ट्रॉफी के सूखे को खत्म कर दिया। मेंस की टीम ने अभी भी इंडियन प्रीमियर लीग यानी IPL का कोई खिताब नहीं जीता है, जबकि आरसीबी की वुमेन टीम ने केवल दूसरे सीजन में ही ट्रॉफी जीतकर इतिहास रच दिया। इस जीत से आरसीबी के पूर्व कप्तान विराट कोहली भी खुश है। उन्होंने वीडियो कॉल पर टीम की कप्तान Smriti Mandhana और पूरी टीम को बधाई दी थी। विराट कोहली उन सिलेक्टेड प्लेयर्स में शामिल हैं जो IPL के पहले सीजन से ही इस टूर्नामेंट का हिस्सा है। जी हाँ, कोहली IPL 2008 से खेल रहे हैं और शुरुआत से लेकर अभी तक सिर्फ आरसीबी की जर्सी पहने हुए हैं। उनके नाम एक स्पेशल अचीवमेंट जुड़ी हुई है। कोहली IPL में एक फ्रेंचाइजी के लिए सबसे ज़्यादा मैच खेलने वाले प्लेयर हैं। इस, इस मामले में चेन्नई सुपर किंग्स के कप्तान महेंद्र सिंह धोनी और मुंबई इंडियंस के पूर्व कप्तान रोहित शर्मा भी उनसे पीछे हैं। कोहली ने आरसीबी के लिए 2008 से लेकर अब तक कुल दो सौ सैंतीस मैच खेले हैं, जबकि धोनी ने चेन्नई के लिए 220 मैच खेले हैं और वह कोहली के बाद इस लिस्ट में दूसरे नंबर पर है। तीसरे नंबर पर रोहित शर्मा है, जिन्होंने मुंबई इंडियंस के लिए एक सौ अट्ठानवे मैच खेले हैं। आइए उन प्लेयर्स पर एक नजर डालते हैं जो एक फ्रेंचाइजी के लिए सबसे ज्यादा मैच खेलने वाले प्लेयर बने हैं। सबसे पहले नंबर पर हैं आरसीबी के विराट कोहली, जिन्होंने कुल दो सौ सैंतीस मैच खेले हैं। उसके बाद दूसरे नंबर पर है सीएसके के कप्तान महेंद्र सिंह धोनी, जिन्होंने कुल 220 मैच खेले हैं और सीएसके को 5 ट्रॉफी भी जिताई हैं। मुंबई इंडियंस के रोहित शर्मा इस लिस्ट में तीसरे नंबर पर हैं, जिन्होंने कुल एक सौ अट्ठानवे मैच खेले हैं और इन्होंने भी मुंबई इंडियंस को IPL की 5 ट्रॉफी जिताई हैं। इसके बाद आते हैं केकेआर के Sunil Narine, जो कि चौथे नंबर पर है। इन्होंने केकेआर के लिए कुल एक सौ बासठ मैच खेले हैं।
इसके बाद पाँचवें नंबर पर है सनराइजर्स हैदराबाद के भुवनेश्वर कुमार, जिन्होंने कुल एक सौ उनतीस मैच सनराइजर्स हैदराबाद के लिए खेले हैं। इसके बाद संजू सैमसन, जो कि छठे पायदान पर हैं, इन्होंने राजस्थान रॉयल्स के लिए कुल 124 मैच खेले हैं। इसके बाद अमित शर्मा, जो कि सातवें पायदान पर है, इन्होंने दिल्ली कैपिटल्स के लिए कुल निन्यानवे मैच खेले हैं। इसके बाद आठवें नंबर पर हैं पंजाब किंग्स के लिए पीयूष चावला, जिन्होंने कुल सत्तासी मैच इस फ्रेंचाइजी के लिए खेले हैं। नौवें नंबर पर है गुजरात टाइटंस के शुभमन गिल, जिन्होंने कुल 33 मैच गुजरात टाइटंस के लिए खेले हैं और अब की बार वो इस फ्रेंचाइजी की कप्तानी भी कर रहे हैं। दसवें नंबर पर आते हैं लखनऊ सुपर जायंट्स के के एल राहुल, जो कि टीम के कप्तान हैं और कुल 24 मैच खेल चुके हैं। एक फ्रेंचाइजी के लिए 200 से ज़्यादा मैच खेलने का रिकॉर्ड सिर्फ दो ही प्लेयर्स के नाम है, विराट कोहली और MS Dhoni ही अब तक ऐसा कर चुके हैं। जबकि रोहित को ये अचीवमेंट हासिल करने के लिए मुंबई इंडियंस की ओर से अभी दो मैच और खेलने होंगे। विदेशी प्लेयर्स की बात करें तो कोलकाता नाइट राइडर्स के स्पिनर Sunil Narine ने किसी एक फ्रेंचाइजी के लिए सबसे ज़्यादा मैच खेले हैं। नरेन केकेआर के लिए अब तक एक सौ बासठ मैच खेल चुके हैं और इस सीजन में भी नरेन केकेआर के लिए ही खेलने उतरेंगे। नरेन गौतम गंभीर की कप्तानी में कोलकाता फ्रेंचाइजी से जुड़े थे और तब से लेकर अब तक उन्होंने टीम को कई मैच भी जिताई हैं। नरेन 2012 और 2014 में IPL की ट्रॉफी जीतने वाली केकेआर की टीम का हिस्सा भी थे। कोहली अपने दूसरे बच्चे के जन्म के कारण लंदन गए हुए थे और इस कारण वे हाल ही में इंग्लैंड के खिलाफ खत्म हुई पाँच मैचों की टेस्ट सीरीज में भी शामिल नहीं रहे थे। कोहली ने सोशल मीडिया के जरिए अपने बच्चे के जन्म की जानकारी दी थी। कोहली रविवार को ही इंडिया पहुँचे थे और वह सोमवार को बेंगलुरु में आरसीबी टीम से जुड़ गए हैं। कोहली ने चिन्नास्वामी स्टेडियम में नेट प्रैक्टिस भी शुरू कर दी है। आरसीबी की वुमेन टीम वो WPL के केवल दूसरे सीजन में ही खिताब जीतकर इतिहास रच दिया। Smriti Mandhana की टीम ने रविवार को फाइनल में दिल्ली कैपिटल्स को हराकर खिताब जीता। इसके बाद फ्रेंचाइजी की मेंस टीम के पूर्व मालिक विजय माल्या ने टीम को बधाई देने के लिए सोशल मीडिया का सहारा लिया। उन्होंने ट्विटर पर लिखा, WPL जीतने के लिए RCB womens टीम को हार्दिक बधाई। ये एक शानदार डबल होगा अगर आरसीबी की मेंस टीम भी IPL खिताब जीतती है, जिसका लंबे समय से इंतजार है। Good luck. आरसीबी की वुमेन्स टीम की कप्तान Smriti Mandhana ने फाइनल के बाद कहा कि पिछले साल Womens Premier League जीतने में नाकाम रहने के बाद उन्हें टीम मैनेजमेंट से, से काफी सपोर्ट मिला है। आपको बता दें, आरसीबी की वुमेन्स टीम ने पिछली बार WPL का फाइनल मैच खेला था, जिसमें उसको हार का सामना करना पड़ा था। उन्होंने आगे कहा, इसी की बदौलत टीम ने फाइनल मैच में अपनी पहली WPL trophy अपने नाम की। उन्होंने कहा, 2023 के वुमेन टूर्नामेंट ने हमें बहुत सी चीजें सिखाई। WPL trophy जीतकर आरसीबी की वुमेन्स टीम ने ये कामयाबी हासिल की है, जो उनकी मेंस टीम 16 सालों से नहीं कर सकी। मंधाना ने हमेशा सपोर्ट करते रहने के लिए फैंस को भी थैंक्स कहा। मंधाना ने कहा, पिछले साल ने हमें प्लेयर के रूप में, कैप्टन के रूप में और टीम के रूप में काफ़ी चीज़ें सिखाई। टीम मैनेजमेंट ने जिस तरह से सीजन के बाद मैच एनालिसिस के दौरान मेरा सपोर्ट किया, मेरे हर फैसले में मेरी हेल्प की, अभी भी मैं इस खुशी से बाहर नहीं निकल पाई हूँ। मेरे लिए बहुत सारी इमोशन का एक साथ बाहर आना मुश्किल है। केवल एक चीज़ जो मैं कहना चाहती हूँ वो ये है, मुझे अपनी टीम पर गर्व है। हम उतार चढ़ाव से गुजरे हैं। जिस तरह हमने फाइनल में खेला वह देखना शानदार था। हमारा बेंगलोर लेग वास्तव में अच्छा था। हमें दिल्ली में दो बड़ी हार का सामना करना पड़ा था। हमने इसके बारे में भी बात की थी। उन्होंने कहा, आखिरी मैच क्वार्टर फाइनल की तरह था, फिर सेमीफाइनल और फाइनल। ऐसे टूर्नामेंट में ऐसे टूर्नामेंटों में आपको सही समय पर टॉप पर पहुंचना होता है। आशा शोभाना जिन्होंने दो विकेट लिए, श्रेयंका पाटिल जिन्होंने 12 रन देकर चार विकेट लिए और सोफी जिन्होंने 20 रन देकर तीन विकेट लिए। स्पिन की तिकड़ी ने दिल्ली को 113 रन पर आउट करने में मदद की। इसके बाद फिर आरसीबी ने कप्तान मंधाना जिन्होंने 31 रन बनाए, सोफी डिवाइन जिन्होंने 32 रन बनाए और एलसी पेरी जिन्होंने नॉट आउट 35 रन की पारी खेली की बदौलत तीन बॉल शेष रहते फाइनल मैच जीत लिया। दोस्तों, ये थी आज की हमारी स्पेशल वीडियो जिसमें हमने देखा कि कैसे विराट कोहली अपनी आईपीएल वापसी के लिए तैयार हैं और आरसीबी वुमेन्स टीम ने कैसे अपने नाम की पहली I WPL trophy. हमें उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। अगली बार फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए क्रिकेट की दुनिया में बने रहें और अपने फेवरेट प्लेयर्स का सपोर्ट करते रहें। Thanks and good bye.